आज के वीडियो में हम जावा में देखेंगे multithreading का इंट्रोडक्शन। आज सिर्फ हम इंट्रोडक्शन देखेंगे, थ्रेड्स क्या होते हैं, मल्टी यूजर सिस्टम क्या होता है, मल्टी प्रोग्रामिंग क्या होती है, प्रोसेस क्या होती है, ये सारी चीजें हम इनका सिर्फ इंट्रोडक्शन देखेंगे और रियल वर्ल्ड इनके एग्जाम्पल से हम इनको कनेक्ट करके देखेंगे, ठीक है। फिर नेक्स्ट वीडियोस में हम इनके प्रैक्टिकल्स देखेंगे, सिंक्रोनाइजेशन और जो भी चीजें हैं like life cycle of thread, ये सारी चीजें हम बाद में देखेंगे। आज हम सिर्फ इंट्रोडक्शन देखेंगे, ठीक है ना। तो अगर हम multithreading की सिंपली डेफिनेशन देखें तो क्या है, process of executing two or more threads simultaneously for maximum utilization of the CPU. मतलब एक से ज्यादा थ्रेड्स को एक साथ यूज करना, एक साथ सॉरी क्या करना, एग्जीक्यूट करना, ताकि हम क्या करें, सीपीयू का या दूसरे रिसोर्सेज का क्या कर सके, मैक्सिमम यूटिलाइजेशन कर सके। तो यहाँ सबसे पहली जो चीज आई है वो क्या आई है, process of executing two or more threads. तो पहले आपको ये तो पता होना चाहिए कि थ्रेड्स क्या चीज होती है, ठीक है ना। तो थ्रेड पता करने के लिए तो देखो पहले हमें थ्रेड की डेफिनेशन समझेंगे तभी हम आगे ये चीज समझ पाएंगे। तो थ्रेड की डेफिनेशन समझने के लिए पहले आपको कुछ और बेसिक समझना पड़ेगा। आपने मल्टी यूजर सिस्टम नाम डेफिनेटली सुना ही होगा। मल्टी यूजर का मतलब क्या होता है कि एक से ज्यादा यूजर्स को, देखो मल्टी का मीनिंग क्या है, एक से ज्यादा, ठीक है। तो मल्टी यूजर का मतलब क्या होता है, एक से ज्यादा यूजर्स को एक साथ सपोर्ट अगर कोई सिस्टम करते हैं तो उनको मल्टी यूजर सिस्टम बोला जाता है, ठीक है ना। मतलब क्या होता है कि एक ऑपरेटिंग सिस्टम एक किसी सिस्टम पे इंस्टॉल्ड है, बाकी सारे टर्मिनल्स क्या है उससे कनेक्टेड है। बाकी सारे टर्मिनल्स देखो यहाँ पर ऑपरेटिंग सिस्टम है, लाइक लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम में होता है, यहाँ पर लाइनक्स ओएस क्या है, इंस्टॉल्ड है, ठीक है। बाकी सारे जो सिस्टम्स हैं वो एज अ टर्मिनल उससे क्या है, कनेक्टेड है। तो इसका मतलब क्या है कि यहाँ पर यूजर वन वर्क कर सकता है, यहाँ पर यूजर टू, यहाँ पर यूजर थ्री। तो ये चीज कुल मिला के क्या है, मल्टी यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम। यहाँ पे मल्टी यूजर इस चीज को क्या बोला जाएगा, ऑपरेटिंग सिस्टम या मल्टी यूजर फैसिलिटी, जहां पे एक से ज्यादा यूजर्स को क्या किया जा रहा है, एक ही टाइम पर सपोर्ट किया जा रहा है, एक ही टाइम पर फैसिलिटीज जो भी है प्रोवाइड की जा रही है, ठीक है ना। इसके बाद नेक्स्ट आता है हमारा मल्टी प्रोग्रामिंग। क्या आ रहा है, मल्टी प्रोग्रामिंग। यहाँ पर हमारे अलग अलग क्या है, टर्मिनल्स है। मल्टी यूजर का एक सिंपल सा एग्जांपल देखें तो देखो एक तरह से जैसे जो प्याऊ होते हैं, तो यहाँ पर अगर मान लिया कि एक ही टैप होता, एक ही नल होता, तो एट ए टाइम एक ही यूजर वहां से पानी पी सकता था। लेकिन यहाँ पे अलग अलग क्या कर दिए गए, नल बना दिए गए। कनेक्शन एक ही है लेकिन अलग अलग क्या बना दिए गए, नल दे दिए गए, ताकि एक से ज्यादा यूजर्स वहां से क्या करते हैं, बेनिफिट उसका ले सकते हैं, पानी पी सकते हैं, ठीक है ना। तो ये सिंपल सा मल्टी यूजर का रियल वर्ल्ड एग्जाम्पल था। हम आते हैं मल्टी प्रोग्रामिंग पे। तो मल्टी प्रोग्रामिंग का मतलब क्या होता है कि हमारा जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो एक से ज्यादा प्रोग्राम्स को क्या कर सके, एक टाइम पर एग्जीक्यूट कर सके, ठीक है। लेकिन मल्टी प्रोग्रामिंग में होता क्या है ना कि हमारी जो मेन मेमोरी में है वो एक से ज्यादा प्रोग्राम्स क्या हो जाते हैं, लोड हो जाते हैं। तो ये हमारा फर्स्ट प्रोग्राम हो गया, ये हमारा सेकंड प्रोग्राम हो गया, ये हमारा थर्ड प्रोग्राम हो गया। लेकिन इसमें कंटेक्स्ट स्विचिंग नहीं होती है। क्या होती है कंटेक्स्ट स्विचिंग, उस पर हम बाद में आते हैं। जो प्रोग्राम्स है उनको लोड तो एक ही जगह पे कर दिया जाता है, एक साथ कर दिया जाता है, मान लिया कि अभी जो सीपीयू है वो इस प्रोग्राम P1 को क्या कर रहा है, एग्जीक्यूट कर रहा है। अब प्रोग्राम P1 को अभी ना कुछ इनपुट डिवाइस की जरूरत है, मतलब वो इनपुट का वेट कर रहा है, जब तक इनपुट नहीं आएगा तब तक सीपीयू उस पर एग्जीक्यूशन परफॉर्म नहीं कर सकता है, तब तक क्या सीपीयू फ्री बैठा है, तो वो क्या करेगा, प्रोग्राम P2 पर थोड़ा बहुत काम करना क्या कर देगा, स्टार्ट कर देगा, ठीक है। अब मान लिया कि प्रोग्राम P2 को भी अब किसी इनपुट डिवाइस या किसी भी चीज की जरूरत पड़ रही है, ठीक है, किसी और रिसोर्स की जरूरत पड़ रही है, अभी सीपीयू की उसको जरूरत नहीं है, तो अब तब तक सीपीयू फ्री नहीं बैठेगा। अब मान लिया कि P1 ने जो अपना इनपुट का आईओ का जो काम कर लिया है, तो सीपीयू वापस किसको एग्जीक्यूट करेगा, P1 को एग्जीक्यूट करेगा, ठीक है। तो इस तरह से मल्टी प्रोग्रामिंग का क्या होता है, एनवायरमेंट होता है, ठीक है ना। अब इसके बाद नेक्स्ट हम आते हैं multitasking या मल्टी प्रोसेसिंग पे। इसमें क्या होता है कि यहाँ पर भी एक से ज्यादा प्रोग्राम्स एक साथ क्या होते हैं, एग्जीक्यूट सीपीयू कर पाता है, लेकिन यहाँ पर कंटेक्स्ट स्विचिंग होती है। कंटेक्स्ट स्विचिंग का मतलब क्या होता है कि सीपीयू जो है अपने टाइम को कुछ इस तरह से डिवाइड कर देता है, मतलब उसने सोच लिया कि दो मिली सेकेंड में इसको दूंगा, दो मिली सेकेंड में इसको दूंगा, दो मिली सेकेंड में इस वाली प्रोसेस को दूंगा। और ये जो स्विचिंग होती है, दो मिली सेकेंड इसको दिए, देन यहाँ गया, देन यहाँ गया, देन यहाँ, देन यहाँ, देन यहाँ, इस तरह से क्या होती है, कंटेक्स्ट स्विचिंग होती है। थोड़ा थोड़ा टाइम अपना सबको शेयर कर लिया, और वो जो है स्विचिंग इतनी फास्ट होती है कि आपको प्रोसेस P1 को ये लगेगा कि वो सीपीयू जो है वो सिर्फ मेरा ही काम कर रहा है, प्रोसेस P2 को ये लगेगा कि सीपीयू सिर्फ मेरा ही काम कर रहा है, हमें पता तक नहीं चलेगा कि सीपीयू एक से ज्यादा प्रोसेसेस को क्या कर रहा है, एग्जीक्यूट कर रहा है, ठीक है ना। जैसे आप क्या करते हो एट ए टाइम आपने अभी क्या चला रखे हैं, सॉन्ग्स चला रखे हैं, ठीक है, आपको लगा चलो अब हम गेम भी खेल लेते हैं, तो देखो एक से ज्यादा प्रोसेसेस एक साथ क्या हो रही है, एग्जीक्यूट हो रही है। क्या आपका कभी गेम बीच में इंटरप्ट होता है? नहीं होता है। क्या आपका सॉन्ग कभी बीच में रुकता है? नहीं रुकता है। मतलब सीपीयू क्या कर रहा है, दोनों प्रोसेस को इक्वल इक्वल क्या कर रहा है, टाइम दे रहा है, दो सेकंड यहाँ, दो सेकंड यहाँ, दो यहाँ, दो यहाँ। तो इस तरह से क्या होती है, कंटेक्स्ट स्विचिंग होती है। एक से ज्यादा प्रोसेसेस इस तरह से क्या कर पाता है, सीपीयू एग्जीक्यूट कर पाता है। तो ये हमने क्या देखा, प्रोसेसेस देखी। नॉर्मली प्रोग्राम और प्रोसेस में के बीच में डिफरेंस ये होता है कि ये नॉर्मली प्रोग्राम है जो कि मेन मेमोरी में पड़ा हुआ है, अगर उस चीज को सीपीयू अभी एग्जीक्यूट कर रहा है, उसने क्यू में ले लिया है कि हाँ मुझे इसको एग्जीक्यूट करना है, तो उस चीज को प्रोसेस बोला जाता है। ये सब आप ऑपरेटिंग सिस्टम में देखोगे, अभी आपने ये सारी चीजें देख ली है, ठीक है। अब बात ये आती है कि अब ये थ्रेड क्या होता है। आपने प्रोसेस समझ लिया, यूजर समझ लिया, प्रोग्राम समझ लिया, अब थ्रेड क्या होती है? तो थ्रेड जो होता है ना, सबसे छोटी यूनिट होती है एक प्रोसेसिंग की। प्रोसेसिंग की सबसे छोटी यूनिट क्या होती है, एक थ्रेड होती है। ये एक तरह से क्या होता है, सब प्रोसेस होती है। क्या होती है ये, एक सब प्रोसेस होती है। देखो जैसे कि मैंने बताया, ये है हमारी प्रोसेस P1, ये है हमारी प्रोसेस P2, ये है हमारी प्रोसेस P3, जिन पर सीपीयू अभी काम कर रहा है। इसको हम मान लेते हैं कि ये है हमारा गेम, इसको हम मान लेते हैं कि ये हमारे सॉन्ग्स है जो कि बैकग्राउंड में प्ले हो रहे हैं, और इसको हम मान लेते हैं कोई और बैकग्राउंड प्रोसेस है जो कि सीपीयू करता है, कोई भी और आपने कोई एडिटर ओपन कर रखा है, कुछ भी है, ठीक है ना। अब इसके अंदर भी क्या होती है, इनके अंदर भी कुछ छोटी छोटी सब प्रोसेसेस होती हैं, उन्हीं को क्या बोला जाता है, थ्रेड बोला जाता है।
जैसे गेम की हम बात करें, मैंने ज़्यादा गेम्स खेले नहीं हैं, लेकिन गेम्स की अगर हम बात करें तो हम देख सकते हैं टाइमर जो है अपने आप वो अपना टाइम जो है चेंज करता जाता है, ठीक है। तो वो हो गया हमारा एक थ्रेड, ठीक है। उसी गेम के अंदर कोई आपका जो आपने गन ले रखी है, जो आपका कर्सर है, मान लिया वो गन ही है, ठीक है, वो हो गया हमारा दूसरा थ्रेड। और दूसरा जैसे मारियो गेम में वो जो भी जो करे जो कुछ भी रहता है वो चलता रहता है, तो वो हो गया हमारा तीसरा थ्रेड। मान लिया कि साथ में ऊपर से बर्ड्स चल रहे हैं या कुछ और भी जो है उसमें आ, कुछ कुछ भी ब्रिक्स गिर रही हैं, कुछ भी हो रही है, तो वो हो गया हमारा तीसरा थ्रेड। तो आप गेम में ही देखते हो कि छोटे छोटे हर एक चीज को अलग अलग से होती है। एक क्या हो गया हमारा, जैसे टाइमर बताया, एक बता दिया हमने हमारी वो गन बता दी, ठीक है। तो ये दो ही क्या हो गए, एक ही प्रोसेस के अंदर क्या हो गई, सब प्रोसेसेस हो गई। तो ये क्या हो गई हमारे थ्रेड्स हो गई। ये क्या एक ही प्रोसेसेस की जो सब प्रोसेसेस होती है वो क्या होते हैं, थ्रेड्स होते हैं। एक लाइट वेट प्रोसेस भी इसको बोला जाता है, ठीक है। इसको क्या बोला जाता है, एक लाइट वेट प्रोसेस भी बोला जाता है, ठीक है ना। तो अब इन थ्रेड्स को एक साथ आप देखते हो, ऐसा नहीं कि अगर आप अभी उस गन को चला रहे हो, जो आप जॉयस्टिक या किसी भी चीज को डिवाइस को चला रहे हो तो वो टाइमर रुक गया, नहीं, टाइमर भी साथ साथ चल रहा है, वो जो आपका वो कार्टून है वो भी साथ साथ चल रहा है, जो ऊपर बर्ड्स हैं वो भी साथ साथ चल रहे हैं, मतलब बहुत सारी चीजें क्या हो रही हैं साथ साथ में चल रही हैं, कुछ भी रुक नहीं रहा है। तो यहाँ पर क्या हो रहे हैं, एक से ज्यादा थ्रेड्स एक साथ क्या हो रहे हैं, एग्जीक्यूट सीपीयू उनको कर रहा है। तो इसीलिए उसको क्या बोला जाता है, इसी चीज को क्या बोला जाता है, multithreading बोला जाता है। तो यही हमारी क्या है, multithreading की डेफिनेशन, जो कि अब आपको समझ में आ गई होगी कि एक से ज्यादा थ्रेड्स को एक साथ एग्जीक्यूट करना हो। थ्रेड क्या चीज है, एक ही प्रोसेस की सब प्रोसेसेस क्या होती हैं, थ्रेड्स होती हैं। एक सॉन्ग में भी होता है जो एक क्या होता है, एक कंट्रोलर चलता है, एक टाइमर चलता है, एक जो है वो सॉन्ग की बफरिंग कर रहा है, तो वो अलग अलग क्या हो सकती है, सब प्रोसेसेस हो सकती है। अगर आपने एक वेब पेज ओपन कर रखा है, आप एक जगह पे टाइपिंग कर रहे हो, वो एक प्रोसेस चल रही है, दूसरी जगह कोई सा एनिमेशन परफॉर्म हो रहा है, कोई सी एड्स आ रही है, वो क्या हो गया, दूसरा थ्रेड हो गया, ठीक है। तो थ्रेड एक प्रोसेस की भी क्या होती है, सब प्रोसेसेस होती है, ठीक है ना। इतना कंसेप्ट आपको समझ में आ गया। अब ये जो मल्टी प्रोसेसिंग है वो भी कुछ इस तरह से होती है कि एक थ्रेड दूसरे थ्रेड को डिस्टर्ब ना कर सके। इस थ्रेड के अपने कुछ वेरिएबल्स होंगे, दूसरे थ्रेड के अपने कुछ वेरिएबल्स होंगे, ठीक है ना। इस थ्रेड के जैसे टाइमर का अपना एक वेरिएबल होगा काउंटर, ठीक है, जो मैंने गन बताई उसका अपना कोई वेरिएबल होगा जिसमें क्या होता है कि भाई गन्स जो है वो कम होती जाती है, उसके अंदर जो भी जो कुछ भी शॉट्स होते हैं वो क्या होते हैं, कम होते जाते हैं। तो ये सब तो गेम का मुझे ज्यादा नॉलेज नहीं है, लेकिन हाँ थोड़ा सा अगर आपने खेला हो तो आप इमेजिन कर सकते हो, ठीक है। तो अब ऐसा नहीं है कि थ्रेड टी वन को अगर सीपीयू एग्जीक्यूट कर रहा है तो थ्रेड टी टू को वो चीज पता चलेगी कि नहीं अभी वो टी वन एग्जीक्यूट हो रहा है। जैसे आप पानी पूरी खाने गए होंगे तो अगर आप यहाँ पे चार लोग क्यू में खड़े हुए हो, एक किसी ने बोला कि उनको जो है तीखा पानी खाना है, तीखा पानी चाहिए, ठीक है ना, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, तीखा पानी, ठीक है। एक किसी ने बोला कि उनको मीठा पानी चाहिए, ठीक है। अब जो पानी पूरी वाले भैया हैं वो क्या करते हैं, वो कुछ इस तरह से आप लोगों को पानी पूरी खिलाएंगे कि उनको याद रहेगा कि इनका जो वेरिएबल है वो क्या है, तीखा पानी, इनका वेरिएबल है मीठा पानी, इनका जो वेरिएबल है कि आलू नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ये क्या है, ये चीज जो पानी पूरी वाले भैया हैं वो क्या रखते हैं, माइंड में रख के ही काम करते हैं। तो यहाँ पर भी अगर एक से ज्यादा थ्रेड्स एक साथ एग्जीक्यूट हो रहे हैं, इसका मतलब ये नहीं कि सीपीयू को ध्यान नहीं रहेगा। मान लिया कि इसका एक वेरिएबल है i is equals to zero, इसका एक वेरिएबल है j is equals to one, तो अगर अभी सीपीयू ने आके इसकी वैल्यू वन कर दी है और इसकी वैल्यू आके टू या थ्री या फोर कुछ कर दी है, तो अगली बार जब सीपीयू इस वाले थ्रेड पर आएगा तो इसकी आई की पुरानी वैल्यू के साथ ही काम करेगा। मतलब ये जो वेरिएबल्स हैं ये आपस में डिस्टर्ब एक दूसरे को नहीं करेंगे। तो इन चीजों का अब आपको क्या रखना है, ध्यान रखना है। अब एक ओवरव्यू आपको मिल गया कि थ्रेड क्या होते हैं, multithreading क्या होती है। अब जावा में भी हम प्रोग्राम्स बनाएंगे जिसमें हम क्या करेंगे, एक से ज्यादा थ्रेड्स को हम क्या करेंगे, खुद क्रिएट करेंगे। एक थ्रेड होगा जो क्या करेगा, कुछ भी एक वेलकम मैसेज प्रिंट करेगा, एक जो थ्रेड होगा वो कुछ हेलो मैसेज प्रिंट करेगा। तो यही चीज है, एक जो थ्रेड है वो किसी पर्टिकुलर वैल्यू की जो टेबल प्रिंट करेगा, एक दूसरा जो थ्रेड है वो किसी दूसरी वैल्यू की टेबल क्या करेगा, प्रिंट करेगा। तो यही चीज हम एक ही प्रोग्राम में अलग अलग थ्रेड्स को बनाना सीखेंगे आगे के वीडियोस में।